नमस्कार दोस्तों, आज हम स्वास्थ्य तथा पोषण से संबंधित योजनाओं को जानेंगे। इसका ज्ञान हम सबको होना अति आवश्यक है। चलिए जानते हैं फर्स्ट योजना। फर्स्ट योजना है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय पोषण योजना। इसकी शुरुआत वर्ष 2021 में हुई और इसका उद्देश्य है इस योजना के अंतर्गत सरकारी व सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक सभी बच्चों को गर्म एवं पका हुआ भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। सेकेंड योजना है हमारी सुरक्षित मातृत्व अर्थात सुमन योजना। इसकी शुरुआत वर्ष 2019 में हुई और इस योजना का उद्देश्य है इसके अंतर्गत माता व नवजात शिशु प्रवास के छः महीने बाद तक निःशुल्क स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकेंगे। थर्ड योजना है हमारी राष्ट्रीय पोषण मिशन। इसकी शुरुआत वर्ष 2018 में हुई और इसका उद्देश्य है इसके अंतर्गत सभी बच्चों को उचित पोषण मिलना सुनिश्चित किया जाएगा। अब देखते हैं फोर्थ नंबर की योजना। फोर्थ नंबर की योजना है हमारी प्रधानमंत्री मातृत्व वंदन योजना। इसकी शुरुआत वर्ष 2017 में की गई और इसका उद्देश्य है महिलाओं को सुरक्षित प्रवास एवं प्रसव के उपरांत मातृत्व लाभ प्रदान करने वाली योजना है। अब फिफ्थ नंबर की योजना देखते हैं। फिफ्थ नंबर की योजना है मलेरिया उन्मूलक हेतु राष्ट्रीय रूपरेखा, जिसकी शुरुआत वर्ष 2016 में की गई और इस योजना का उद्देश्य है देश में मलेरिया से पूर्णतः मुक्त कराना। अब देखते हैं सिक्स नंबर की योजना, प्रधानमंत्री जन औषधि योजना, जिसकी शुरुआत वर्ष 2015 में की गई और इस योजना के का उद्देश्य इसके अंतर्गत सरकार द्वारा उच्च गुणवत्ता की जेनेरिक दवाएं बाजार मूल्य से कम दाम में उपलब्ध कराई जाएगी और दवाइयों के वितरण हेतु जन औषधि केंद्र का प्रावधान है। सिक्स सेवेंथ नंबर की योजना देखते हैं, मिशन इंद्रधनुष योजना, जिसकी शुरुआत वर्ष 2014 में की गई और इस योजना का उद्देश्य है बच्चों एवं महिलाओं के टीकाकरण हेतु। इसमें डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, क्षय रोग, पोलियो, हेपेटाइटिस बी एवं खसरे के टीके लगाए जाते हैं। अब देखते हैं एट्थ नंबर की योजना। एट्थ नंबर की योजना है जननी शिशु शिशु सुरक्षित कार्यक्रम। अब इसकी शुरुआत वर्ष 2011 में की गई और इस योजना का उद्देश्य इसमें गर्भवती महिला तथा नवजात शिशुओं को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा प्रदान करने हेतु शुरू किया गया था। अब देखते हैं नाइन्थ नंबर की योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, जिसकी शुरुआत वर्ष 2005 में की गई और इस योजना का उद्देश्य है बाल मृत्यु दर की कटौती करके उसे प्रति हजार जीवित जन्मों पर 30 से नीचे लाना और टीएफआर को वर्ष 2012 तक 2.1 तक लाना, वर्ष 2013 तक एनआरएचएम को नेशनल health मिशन में मिला दिया गया। video पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर करना न भूलें। Thank you.